बुधवार 13 दिसंबर 2023 vatican news के अनुसार ग्वाडालुपे की माता मरियम के पर्व के दिन संत पापा फ्रांसिस ने अपने एक साक्षात्कार में मैक्सिकन प्रसारक एन प्लस के पत्रकार वेलेंटीना अलाजराकी को अपनी मृत्यु के बाद संत मरिया मेजर महागिरजाघर रोम में दफनाए जाने की अपनी इच्छा जाहिर की है। जगह पहले से ही तैयार है। इस वर्ष 17 दिसंबर को संत पापा फ्रांसिस सत्तासी वर्ष के हो जाएंगे। उन्होंने यह भी बताया कि उन्होंने परमाध्यक्ष के समारोहों के अध्यक्ष के साथ परमाध्यक्षों के अंतिम संस्कार की रस्में तैयार की गई है और उन्हें काफी सरल बनाया गया है। प्रसिद्ध पत्रकार वेलेंटीना अलाजराकी द्वारा आयोजित साक्षात्कार के दौरान संत पापा फ्रांसिस ने माता मरियम के प्रति अपनी महान भक्ति को दोहराया और अपने अंतिम दफन के स्थान के रूप में संत मरिया मेजर महागिरजाघर का चयन किया है, जिसे उन्होंने एक सौ से अधिक बार दौरा किया है। अपने चुनाव के बाद अगले दिन 14 मार्च 2013 से शुरुआत कर प्रत्येक अंतर्राष्ट्रीय यात्रा से पहले और बाद में और पिछले हफ्ते 8 दिसंबर को वे salus populi romani अर्थात रोम वासियों की संरक्षिका को सोने का गुलाब चढ़ाने गए थे। संत पापा ने कहा कि salus populi romani में उसकी गहन भक्ति और बहुत गहरा लगाव है। परमाध्यक्ष अर्थात पोप बनने से पहले जब भी रोम आते थे तो वे हमेशा रविवार की सुबह वहां जाकर कुछ समय के लिए वहां रुकते थे। संत पापा फ्रांसिस ने इस प्रतीक के सामने 109 बार प्रार्थना की है। बताते चले कि संत मरिया मेजर महागिरजाघर रोम के चार बसिलिकाओं में से एक है जो कुंवारी माता मरिया को समर्पित है। इसी महागिरजाघर में सन 590 में संत लूकस द्वारा चित्रित मारिया की तस्वीर है, जहां माता मरिया के गोद में बालक यीशु के एक हाथ में सुसमाचार ग्रंथ और दूसरे हाथ से आशीर्वाद देते हुए चित्रित किया गया है। इस माता मरियम को लैटिन में salus populi romani से जाना जाता है, जिसका अर्थ है रोम वासियों की संरक्षिका माता मरियम। maria major basilica, संत पेत्रुस बासिलिका और संत पिता फ्रांसिस के वर्तमान निवास स्थान से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है।